हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस हफ्ते के WEEKLY CURRENT AFFAIRS सेशन में। और दोस्तों जो है ये 11 तारीख से लेकर आज 16 तारीख तक के जो है ये करंट अफेयर हैं। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आएंगे और साथ ही साथ वही सेशन को शेयर लाइक भी जरूर कर दिया करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम पढ़ेंगे दिसंबर के जो है पूरे के पूरे इंपॉर्टेंट डेज। दोस्तों दिसंबर के पूरे इंपॉर्टेंट डेज जिसमें से तीन हमारे इंपॉर्टेंट बर्थडेज हैं। दोस्तों ये जो बर्थडेज हैं ये हैं 22 तारीख, 23 तारीख और 25 तारीख। दोस्तों 22 तारीख को बर्थडे होता है रामानुजन जी का, जिस दिन हम इंटरनेशनल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट करते हैं। दोस्तों ये पूरी की पूरी डिटेल यहां पर लिखी भी हुई है, ये पीडीएफ भी हम आपको हमारे Telegram और हमारे WhatsApp चैनल्स के ऊपर है वो शेयर कर देंगे। इसके अलावा 23 तारीख को चौधरी चरण सिंह, जिनका बर्थडे हम किसान दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, और 25 तारीख को अटल बिहारी वाजपेयी जी का बर्थडे, जिस दिन हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। इसके अलावा अगर मैं जिक्र करूं दोस्तों जो है, इसके अलावा अगर मैं जिक्र करता हूं तो हमारा 1 तारीख को एड्स डे होता है, हमारा 4 तारीख को दोस्तों नेवी डे होता है, क्योंकि 1971 में नेवी द्वारा जो ऑपरेशन किया गया था ऑपरेशन ट्राइडेंट, पाकिस्तानी वेसल्स को गिरा दिया गया था, उस वजह से हम नेवी डे सेलिब्रेट करते हैं। 5 तारीख को वर्ल्ड सॉइल डे होता है। 6 तारीख को महापरिनिर्वाण दिवस, दोस्तों ये अंबेडकर जी की पुण्यतिथि होती है, पुण्यतिथि मतलब डेथ एनिवर्सरी। और महापरिनिर्वाण बौद्ध लिटरेचर में जब कोई बड़ी आत्मा उसकी मृत्यु होती है उसे हम महापरिनिर्वाण बोलते हैं। फिर 7 तारीख को दोस्तों आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे, 9 तारीख को जो है एंटी करप्शन डे, 10 तारीख को मानव अधिकार दिवस इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे, 11 तारीख को दोस्तों यूनिसेफ डे, क्योंकि यूनिसेफ ये जो international United Nation International Children Emergency Fund है, इसकी 1946 में 46 में न्यूयॉर्क में स्थापना की गई थी। फिर उसके बाद 14 तारीख को न्यू नेशनल एनर्जी को कंजर्व करने के लिए नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। फिर दोस्तों जो है 16 तारीख को अगर मैं बात करूं, आज विजय दिवस है, 71 की वॉर आज हमने जीत ली थी। 19 तारीख को गोवा को आज़ादी दिलाई थी, Goa liberation day. Operation Vijay के तहत विजय के तहत दोस्तों पुर्तगालियों को गोवा से निकाल दिया गया। और 27 तारीख को जो है नेशनल एंथम डे, क्योंकि उसी दिन 1911 में पहली बार राष्ट्रीय गान गाया गया था कलकत्ता सेशन कांग्रेस पार्टी में, तो इसीलिए हम anthem day, national anthem day celebrate करते हैं। दोस्तों इसके बाद जो है हम WEEKLY CURRENT AFFAIRS की तरफ मूव ऑन करेंगे।
तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा, इस हफ्ते दोस्तों जो है भाई पांच राज्यों में इलेक्शंस के जो नतीजे आए थे उसके बाद मुख्यमंत्री भी तय कर दिए गए, उनके बारे में बातचीत करेंगे। और जो ऑलरेडी मैं पहले ही आपको बता देता हूं, जिसमें राजस्थान में भजन लाल शर्मा जी हैं, छत्तीसगढ़ में विष्णु देव साई जी हैं, फिर उसके बाद दोस्तों जो है हमारे मध्य प्रदेश में मोहन यादव जी हैं, मिजोरम में लालदुहोमा जी हैं और लास्ट में तेलंगाना में जो है रेवंत रेड्डी जी हैं। तो ये पांचों मुख्यमंत्री आपको याद रखने हैं। इसके अलावा दोस्तों 10 तारीख को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे जो ऑलरेडी और मैं बताया था मैंने आपको, और उसका इस बार जो थीम रखा गया वो रखा गया freedom, equality and justice for all. तो जस्टिस फॉर ऑल उसका जो थीम है रखा गया था और 1948 में यूनाइटेड नेशन ने ये रेजोल्यूशन एक्सेप्ट किया था, जिसके बाद हर साल हम ये जो दिन है ऑब्जर्व करते हैं। साथ ही साथ बता दूं आपको कि इस दिन दोस्तों जो है नोबेल प्राइज का भी डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है। पीस प्राइज दोस्तों नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में किया जाता है और बाकी सारे जो प्राइजेस हैं वो स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में दिए जाते हैं। फिर दोस्तों क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, इसमें दोस्तों ये जो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है ग्रीन वॉच नामक ऑर्गेनाइजेशन द्वारा हर साल प्रोवाइड किया जाता है। आपको पता है एक तरफ कॉप 28 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 आयोजित हो रही है दुबई में, और उसी दौरान ये दोस्तों जो है चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स आया है। भारत का जो रैंक है इसमें सेवंथ है, याद रखें। और इसके अलावा जितने भी इंडेक्सेस हैं मैं चाहूंगा कि आप उनकी अलग से एक लिस्ट बना लें ताकि सभी को बार बार इधर उधर से देखने की जरूरत है वो ना पड़े। फिर इसके बाद दोस्तों कॉप 28 के टाइम पीरियड में ही ग्रीन राइजिंग नाम का एक इनिशिएटिव है दोस्तों, उसको जो है लॉन्च किया गया। और ग्रीन राइजिंग नाम से क्लियर है भाई, आप इन्वायरमेंट फ्रेंडली जो कैंपेन करना चाहते हैं, इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, भारत में भी इस तरह का ऑलरेडी इनिशिएटिव जिसका नाम है युवा, यहां पर अंडरलाइन भी किया है युवा, ये दोस्तों ऑलरेडी जो है भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही है, जिसमें युवाओं का जो इन्वॉल्वमेंट है ग्रीन प्रोजेक्ट्स में, इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स में, या फिर हम जिसे ग्रीन जीडीपी की ग्रोथ रेट बोलते हैं उसमें, तो उसके जैसा ही है, जहां पर युवाओं का जो रोल है बड़ा ही महत्वपूर्ण है। तो इन प्रोजेक्ट्स का नाम याद रखें आप, इन प्रोजेक्ट का नाम जैसे भारत में युवा के नाम से है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हम इसे ग्रीन राइजिंग इनिशिएटिव है हम बोल सकते हैं। और दोस्तों ये ये जो युवा कैंपेन था भारत में, जो ऑलरेडी हम जब बात करते हैं दोस्तों, नरेंद्र मोदी जी ने लाइफ मूवमेंट शुरू की थी, life L I F E, life style for environment. तो उसमें ही युवाओं को जो है भाई आपको आकर्षित करना है, युवाओं को ही उसकी तरफ लेके जाना है कि आपका जो लाइफस्टाइल ही ऐसा हो जिससे कि एनवायरनमेंट है वो प्रोटेक्ट है किया जा सके। यहां पर यह भी बता दूं, ये लाइफ नाम का जो प्रोजेक्ट है ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ही कॉप 26 जो कि जो दोस्तों स्टॉकहोम में हुई थी स्वीडन में, वहां पर इसे प्रस्तुत किया था, जिसमें बाद में लास्ट ईयर <coughs> भारत में दोस्तों इसे इन्होंने लॉन्च भी कर दिया था।
फिर उसके बाद जो है यहाँ पर इस न्यूज़ से पहले मैं बता दूं आपको दोस्तों, यूनाइटेड नेशन में जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें पांच परमानेंट मेंबर्स हैं और ये पांच परमानेंट मेंबर्स जिसमें यूएस है, यूके है दोस्तों, फिर जो है कनाडा है, जापान है, जापान है और ये फ्रांस है, ये पांचों जो कंट्रीज हैं तो यूनाइटेड नेशन के, इनके पास वीटो पावर है। दुनिया में किसी भी मुद्दे पर अगर ये पांचों देश कोई भी रेजोल्यूशन करना चाहें, कोई सहमति बताना चाहें, अगर एक भी कंट्री उसके अगेंस्ट हुआ तो वो रेजोल्यूशन कभी पास नहीं होता। तो दोस्तों यहां पर जो है जब मैं बात कर रहा हूं गाजा, जहां पर आज भी विवाद चल रहा है इजराइल और हमास के बीच, तो दोस्तों अभी भी वहां पर फायरिंग चल रही है, काफी ज्यादा लोग अफेक्टेड हैं, बेसिक जरूरतों का सामान उन्हें नहीं मिल पा रहा। तो वहां पर पीस कीपिंग, वहां पर एक सीज फायर को लेकर एक रेजोल्यूशन आया था, लेकिन चाइना ने दोस्तों जो है वहां पर पीस जो है शांति या सीज फायर करने से बिल्कुल इनकार कर दिया, जिसको इजराइल के प्राइम मिनिस्टर, जिनका नाम कई बार आपने सुना भी होगा, बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने इस चीज का स्वागत भी किया है। यूनाइटेड नेशन में दोस्तों काफी बार पिछले कुछ दिनों में सीज फायर, शांति वार्ता के लिए रेजोल्यूशन आए हैं और अभी फिलहाल जो है ऐसा कोई प्रस्ताव वहां पर पास नहीं हुआ। और यही तो अंतर्राष्ट्रीय सिक्योरिटी काउंसिल का प्रस्ताव था, ये भी यूएस की वीटो की वजह से प्रस्ताव नहीं आ सका। फिर इसके बाद दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो है नारी अदालत। अब ये हमारी जो women and child development ministry है, हमारे स्मृति ईरानी जी, उन्होंने इसे लॉन्च किया है। दोस्तों इसका जो पर्पज है वो है सेफ्टी, सिक्योरिटी और एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन। और इसको लेकर दो सब स्कीम्स लॉन्च की गई दोस्तों, एक संभाल और एक समर्थ्या। संभाल जो है वुमेन्स की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए और समर्थ्या एम्पावरमेंट। अब एम्पावरमेंट में दोस्तों स्टार्टअप्स हैं, नए बिजनेस हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं, उनको जो है प्रोजेक्ट्स है किया जाएगा। और इसको लेकर पहले फेज में इस वुमेन अदालत के नारी अदालत को लेकर दोस्तों जो है ये असम पहले फेज में, जम्मू कश्मीर और असम, यहां पर जो है ये अदालतें खोली जाएंगी। कहां पर दोस्तों उनको भाई जो भी एक तरह का ट्रिब्यूनल है जहां पर वुमेन से संबंधित जो केसेस हैं वो हैंडल किए जाएंगे। साथ ही साथ इनका जो मकसद है लड़कियों की सिक्योरिटी, सुरक्षा और एम्पावरमेंट करना भी वो होगा। और अगले जो फेसेस होंगे उनमें कई और राज्य भी आहिस्ता आहिस्ता है उनको इंक्लूड कर लिया जाएगा। फिर दोस्तों गवर्नमेंट ने जो है एक कैंपेन चलाया जिसका नाम था मेरा गांव मेरी धरोहर। ये जो है हमारे टूरिज्म मिनिस्टर जी किशन रेड्डी जो जी किशन रेड्डी द्वारा लॉन्च किया गया। पर्पस था मेरा मेरा गांव मेरी धरोहर कि जो भी गांव में दोस्तों इंपॉर्टेंट कोई पुरानी बिल्डिंग्स हैं, ठीक है, उनका कुछ भी इंपॉर्टेंट दोस्तों कल्चर का हिस्सा है, उनको मैपिंग करना है, उनकी डॉक्यूमेंटेशन करनी है और दोस्तों जिससे कि भारत का जो टूरिज्म है, गांव का जो टूरिज्म है वो प्रमोट किया जा सके।
तो मेरा गांव मेरा देश, ताकि भाई हम इस 75 इयर्स सेलिब्रेशन में भारत के कल्चर की, भारत के गांव की जो जो डाइवर्सिटी है उसको भी जो है देख पाएं, दुनिया को दिखा पाएं। और इसमें गवर्नमेंट का, टूरिज्म मिनिस्ट्री का साथ देगी Indira Gandhi National Centre for the Arts, और दोस्तों जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर ही काम जो है करती है। इसका नाम याद रखें, मेरा गांव मेरा धरोहर। यहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना, मेरा देश मे, मेरी माटी मेरा देश वो एक अलग प्रोग्राम था और ये बिल्कुल ही अलग जो है प्रोग्राम है। इसके अलावा दोस्तों मिलन 2024 ये अगले साल विशाखापट्टनम में फरवरी में ये जो है दोस्तों मल्टीनेशनल एक नेवी एक्सरसाइज होगी, जिसमें कि इंडिया समेत US, Japan, Australia, Bangladesh, France, South Korea, Vietnam, Indonesia, Malaysia, बहुत सारे देश हिस्सा लेने वाले हैं। और दोस्तों ये जो विशाखापट्टनम में ये कंक्लूड होगी, जिसे हम सिटी ऑफ डेस्टिनी भी बोलते हैं, यहाँ पर भारत की तरफ से हमारे भारत की जो नेवल शिप है विक्रमादित्य और विक्रांत, दोनों ही जो है इसमें पार्टिसिपेट हैं वो करने वाली हैं। यहाँ पर बता दूं नेवी डे हम हर साल 4 दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। फिलहाल हमारी नेवी की जो एडमिरल है दोस्तों उनका नाम है आर हरि कुमार, ये भी आपको साथ साथ है याद रखना है। फिर भाई यहाँ पर दोस्तों अभी समय था, दिसंबर का पहला हफ्ता था, दूसरा हफ्ता था, ये समय था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पांचवी मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू का। और इस पांचवी मॉनेटरी पॉलिसी रिव्यू में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो कि छह मेंबर कमेटी होती है दोस्तों, जिसमें तीन आरबीआई और तीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से होते हैं, जिसे लीड करता है आरबीआई का गवर्नर, जिसकी आप तस्वीर देख रहे हैं, जिनकी शक्तिकांत दास। तो इन्होंने दोस्तों फिलहाल जो है भाई किसी भी जो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी टूल में कोई चेंज नहीं किया। रेपो रेट जो पहले 6.5 परसेंट थी, अभी भी 6.5 परसेंट है। जिन बच्चों को ना पता हो बता दूं दोस्तों, रेपो रेट होता है जिस रेट पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा बैंकों को, शेड्यूल्ड बैंकों को, इंडिया में सारे ही बैंक शेड्यूल्ड हैं, उन सभी को लोन दिया जाता है शॉर्ट टर्म के लिए, 90 दिन से कम टाइम पीरियड के लिए, उसे हम रेपो रेट बोलते हैं। दोस्तों वो 6.5 है और ये पांचवी बार है भाई जब एमपीसी ने भाई ये जो स्टेटस है उसमें कोई बदलाव नहीं किया। इसके अलावा स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी एसडीएफ दोस्तों 6.25, एमएसएफ जो है भाई एंड बैंक रेट 6.75। तो जितने भी हमारे मॉनेटरी पॉलिसी टूल थे, सीआरआर, एसएलआर है, उसमें कोई किसी तरह का बदलाव फिलहाल नहीं हुआ है। और जो है यहां पर बता दूं 2016 तक तो जो मॉनेटरी पॉलिसीज थी आरबीआई द्वारा ही डिसाइड की जाती थी, लेकिन उर्जित पटेल की रिकमेंडेशन के बाद 2016 के बाद इसे तीन मेंबर जो हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी आते थे और छह मेंबर कमेटी इसे डिसाइड करती है। और दोस्तों इसे हर दो महीने बाद रिव्यू किया जाता है। यहां पर आप अगला जो क्वेश्चन देख रहे हैं, ये आप देख रहे हैं तस्वीरें दोस्तों जो है जय शाह की, जो कि अमित शाह के लड़के हैं, फिलहाल बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं, और इनको सीआईआई द्वारा, सीआईआई का मतलब है कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, उनके द्वारा दोस्तों sports business leader of the award जो है वो दिया गया है। तो ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, याद रखें। पहले पर्सन है Jay Shah in the Indian sports administration भारत के स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन में जिनको इस तरह का जो अवार्ड है वो दिया गया, sports businessman of the year award 2023 जो है यहां पर याद रखें, सेक्रेटरी ऑफ बीसीसीआई। दोस्तों फिर अगला जो प्रश्न है वो जुड़ा है यूनिवर्सिटी से, के आई I T university. इनको जो है बेस्ट स्पोर्ट्स फैसिलिटी अवार्ड जो है इन्हीं अवार्ड फंक्शन में सीआई बिजनेस अवार्ड 2023 में बेस्ट स्पोर्ट्स फैसिलिटी अवार्ड भी इन्हें दिया गया। तो के आई I T का फुल फॉर्म है Kalinga institute of industrial technology, और ये दो अवार्ड्स याद रखें, सेक्रेटरी बीसीसीआई को मिला है और Kalinga institute of industrial technology को ये अवार्ड मिला है। फिर अगला जो क्वेश्चन है वो नेपाल से आ रहा है। दोस्तों ये जो पीछे आप देख रहे हैं मेरे, ये मंदिर है पशुपात पशुपतिनाथ मंदिर जो है, जो कि काठमांडू में है, जो भगवान शिव के अवतार पशुपति को डेडिकेटेड है। और दोस्तों यहाँ पर इन दिनों में एक मेला लगता है बाला चतुर्दशी, और इस मेले के दौरान वहां पर दोस्तों कोई मीट प्रोडक्ट, कोई भी इंटॉक्सिकेंट्स, हर तरह का ये इस तरह का जो प्रोडक्ट है वो पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। याद रखें ये जो मंदिर काठमांडू में बागमती रिवर के ऊपर लोकेटेड है और 1979 में यूनेस्को द्वारा इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी डिक्लेयर जो है वो कर दिया गया था। फिर अगले साल 2024 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा। दोस्तों एक वर्ल्ड कप जो लड़कों का है, मेंस वर्ल्ड कप, वो वेस्ट इंडीज और यूएस में, वेस्ट इंडीज और यूएस में होगा। लड़कियों का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो है वो बांग्लादेश में होगा। तो ये दोस्तों इनके लिए जो नए लोगोस, इन्हें वाइब्रेंट लोगोस कहा गया है। और वाइब्रेंट क्यों? ताकि दोस्तों जिस तरह से टी ट्वेंटी में भाई वाइब्रेंट तरह से चौके छक्के आउट इस तरह का माहौल रहता है, उस वजह से ये वाइब्रेंट लोगो जो है बनाया गया है दोनों के लिए। इनके वेन्यूज आपको पता होनी चाहिए और साथ ही साथ दोस्तों जो है आपको ये पता होना चाहिए कि जो वुमेन प्रीमियर लीग भी जो है अगले वर्ष है उसके लिए भी दोस्तों जो है पांच टीमें रेडी हो चुकी हैं। 2023 में पहली बार था कि वुमेन प्रीमियर लीग की शुरुआत भी भारत में हो चुकी है। फिर अगला दोस्तों जो प्रश्न है, ऑलरेडी मैं आपको शुरुआत में बता चुका हूं, राजस्थान के मुख्यमंत्री के साथ साथ ये छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णु देव साई जी को जो है बनाया गया है। इसके अलावा भजन लाल शर्मा राजस्थान में है और जो है दोस्तों लाल दुहोमा मिजोरम में, रे, रेवंथा रेड्डी तेलंगाना में, और आखिरी जो बचा है वो मध्य प्रदेश में मोहन यादव जी, वो याद रखें। फिर 2019 में 5 अगस्त को दोस्तों ये जो तारीख थी भारत के इतिहास में बड़ी ऐतिहासिक तारीख है। इस दिन हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी ने दोस्तों अपना एक भाषण के दौरान राज्यसभा में जो आर्टिकल 370 जिसके तहत जम्मू एंड कश्मीर को एक स्पेशल स्टेटस दिया गया था कि वहां पर अलग संविधान होगा, वहां पर अलग धाराएं होंगी, वहां पर वहां की पुलिस अलग होगी, उनकी पावर अलग होगी, वो दोस्तों मिलिट्री की पावर लिमिटेड होगी। तो ये जो 370 आर्टिकल है जिसके तहत स्पेशल प्रोविजंस दिए गए थे उसको हटा दिया था। और दोस्तों आज तक जो है पिछले चार साल से वहां पर यूटी है, जम्मू एंड कश्मीर जो पहले एक स्टेट हुड था वो एक यूटी बन चुका है।
और अभी दोस्तों इसके खिलाफ कई सारी रिट्स पार्लियामेंट में थी, उन सभी रिट्स की दोस्तों जो है जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब 1948 में आर्टिकल 370 लगाया गया तो इसे एक टेम्परेरी सोल्यूशन के तौर पे देखा गया था और दोस्तों वो कोई परमानेंट सोल्यूशन नहीं था कि जो लाइफ टाइम जो है उसे बरकरार रखा जाए। तो वो सारी जो रिट्स हैं उनकी जो पिटीशन है सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दी है, uphold abrogations of the article 370, और कहा कि वहां पर जो है अब भारत का जो झंडा है, भारतीय गवर्नमेंट का जो रूल है वो कायम रहेगा। और दोस्तों जो है बड़ी जल्दी वहां पर स्टेटहुड देकर वहां पर इलेक्शन भी कराया जाएगा। वहां पर दोस्तों जो विधानसभा की स्ट्रेंथ है रिसेंटली वो भी रिवाइव की गई है, अब उसको रिवाइव करके टोटल 114 जो है कर दिया गया है। लेकिन याद रखें अभी जम्मू एंड कश्मीर में लद्दाख कवर नहीं होगा, लद्दाख जो है यूटी ही हमेशा जो है वो रहेगा दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है। फिर 12 दिसंबर को पूरी दुनिया भर में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे जो है दोस्तों, हेल्थ कवरेज उसका जो है दोस्तों इंश्योरेंस होना जरूरी है, हेल्थ कवरेज होना जरूरी है, दुनिया भर में ऑब्जर्व किया जाता है। उसका जो थीम था वो था health for all time for action जो है उसका थीम रखा गया है। फिर मैंने आपको शुरुआत में ही बताया यूनिसेफ दोस्तों 12 दिसंबर 1946 में इसका फाउंडेशन था और पूरी दुनिया भर में इस international children emergency fund day को ऑब्जर्व किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। इसका थीम इस बार रखा है इन्होंने for every child every right. और दोस्तों जो है इसको ऑलरेडी इस यूनिसेफ को 1965 में नोबेल प्राइज भी जो है बच्चों के में बेहतर शिक्षा प्रोवाइड करने के लिए, इमरजेंसी से निकालने के लिए, तो 1965 में से नोबेल प्राइज भी ऑलरेडी मिल चुका है। फिर दोस्तों भारत में दिल्ली में जो है वाइप्स द्वारा, वाइप्स का मतलब है world association of investment promotion agencies द्वारा जो है वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस जो है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस 11 से 14 तारीख में जो है दोस्तों दिल्ली की यशोभूमि में वहां पर आयोजित की गई। यशोभूमि दुनिया की सबसे बड़ा कॉन्फ्रेंस हॉल है, वहां पर इसका आयोजित हुआ। और दोस्तों ये सबसे बड़े कॉन्फ्रेंस हॉल में दुनिया की सबसे बड़ी जो कॉन्फ्रेंस है, इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस है, ये 11 से 14 तारीख के बीच में इसका आयोजन किया गया। फिर हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है दोस्तों, जो नितिन गडकरी जी हैं, उन्होंने अपने नए दिशा निर्देश में यह अनाउंस किया है कि 1 अक्टूबर 2024 के बाद जो है भारत में जितने भी ट्रक सर्विसेज हैं, जो ट्रक्स हैं दोस्तों, सभी में जो ड्राइवर का जो कैबिन है वो एसी वाला होना चाहिए, ये मैंडेटरी कर दिया है। एयर कंडीशन ट्रक कैबिन दोस्तों अगर वो नहीं होगा तो भाई उसका चालान होगा और उन ट्रक्स को जो है लाइसेंस उनके कैंसिल कर दिए जाएंगे। याद रखें तारीख 1 अक्टूबर 2024, ताकि जो वर्क क्वालिटी है ड्राइवर्स का उसे इंप्रूव किया जा सके, उसे बेहतर जो है वो किया जा सके। फिर भाई यहां पर दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो है जो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस है भाई, जो बड़ी इंपॉर्टेंट इंडिया में बड़ा अच्छा नाम है इनका, तो दोस्तों जो है इनको in recent development of witnessed a significant leadership change. और दोस्तों इनके जो नए जो चेयरमैन बने हैं भाई, हमें अभी उनका नाम देख रहे थे, आ, उनका जो नाम है हाँ जी, उनका जो नाम है वो है राजीव आनंद। तो राजीव आनंद जी को जो है मैक्स लाइफ इंश्योरेंस का चेयरमैन बनाया गया है। फिर उसके बाद दोस्तों अमेरिका की जो गवर्नमेंट है हर साल 9 तारीख को, जिस दिन एंटी करप्शन डे होता है, ये अवार्ड अनाउंस करती है, एंटी करप्शन चैंपियन अवार्ड, और कई सारे लोगों को दिया गया। इस बार खास बात यह थी कि भारत के एक व्यक्ति जिनका नाम है निखिल दे, दोस्तों ये जो निखिल दे हैं भारत में मजदूर किसान शक्ति संगठन जो कि राजस्थान बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके लिए काफी वर्षों से काम कर रहे हैं, और निखिल दे जी को इस पुरस्कार के लिए जो है वो ये सोशल एक्टिविस्ट है, उनको जो है ये पुरस्कार दिया गया है। याद रखें ये जो अवार्ड है यूएस गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है और ये 2023 में दोस्तों था, और ये पहले भारतीय बने हैं जिन्हें ये जो अवार्ड है दोस्तों जो है वो मिला है। फिर इसके बाद मोहन यादव मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बन चुके हैं, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं दोस्तों। और मोहन यादव और जो है भाई किसी समय पर शिवराज चौहान में जो है दोस्तों एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं, आरएसएस के साथ रहे हैं, और इनको जो है मुख्यमंत्री बना दिया गया है। फिर आईएसबी ने अनाउंस किया है आर्म्ड फोर्सेस scholarship. तो दोस्तों जो जो वेटरन्स हैं, जो पुराने रिटायर्ड हैं, उनके लिए 50% जो है ट्यूशन फीस जो है Indian school of business ISB द्वारा दोस्तों, जो कि एमबीए कई सारे मैनेजमेंट प्रोग्राम्स करती है, तो आर्मी से रिटायर्ड जो फौजी भाई हैं, जो ऑफिसर्स हैं, उनको जो है 50% वेव ऑफ फीस करेगी अगर वो यहाँ से कोई भी मैनेजमेंट प्रोग्राम है करना चाहें। और इसका फायदा पिछले वर्ष जो है 22 एक्स सर्विसमैन ऑलरेडी इसका उठा भी चुके हैं जी। फिर दोस्तों जो है बानी ग्रासलैंड, भाई ये जो है भाई ये नया चीता, जो चीते हैं दोस्तों उनका, उनका ब्रीडिंग एंड कंजर्वेशन सेंटर है, बानी ग्रासलैंड को सेटअप किया है। ये बानी ग्रासलैंड गुजरात में है दोस्तों, और जो है Bani grassland northern border of Kutch district, और ये largest grassland in the Indian subcontinent, जिसका एरिया लगभग लगभग 2500 स्क्वायर जो है वो किलोमीटर है। और दोस्तों ताकि इनकी जो संख्या है, पॉपुलेशन है, उनको बढ़ाया जा सके, इस पर्पज से इस कंजर्वेशन सेंटर की स्थापना वो की गई है। फिर उसके बाद इंडियन आर्मी ने दोस्तों ये जो टी टी एक्स, टी टी एक्स का जो मतलब है वो है टेबल टॉप एक्सरसाइज, जो है जो भी एशियन कंट्रीज हैं, जो, जो साउथ ईस्ट एशिया के कई सारे कंट्रीज, उनकी जो वुमेन पार्टिसिपेंट्स हैं, आर्मी, वुमेन आर्मी है, उनको लेकर ये डिजास्टर जो है प्रिपेयर्डनेस एक्टिविटी करवाई गई। और ये दोस्तों दिल्ली में इसका आयोजन जो है भारत द्वारा किया गया था मानेकशा सेंटर में, ताकि किस तरह से डिजास्टर्स में जो है बेहतर काम जो है वो किया जा सकता है। याद रखें भारत एशियान का परमानेंट मेंबर नहीं है, लेकिन एशियान के सबसे इंपॉर्टेंट कई सारी समिट्स में लगातार हम हिस्सा लेते रहे हैं। फिर उसके बाद इंडोनेशिया में दोस्तों ये वॉल्केनो आया रिसेंटली, इबू वॉल्केनो, जिसकी वजह से व्यवस्थाएं यहाँ पर काफी अस्त व्यस्त हुई। याद रखें इंडोनेशिया की जो कैपिटल है वो नुसांतरा है और इबू नाम का ये वॉल्केनो है। फिर दोस्तों ये दो साल में एक बार होने वाला रेड फोर्ट में, लाल किले में आर्ट आर्किटेक्चर डिजाइन जो है ये फेयर है, रिसेंटली नरेंद्र मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया। और याद रखें इंडिया के आर्ट आर्किटेक्चर डिजाइन को लेकर जो है ये एक कल्चरल डायलॉग हेरिटेज फेयर है, हर साल हर दो साल में एक बार कराया जाता है। और दोस्तों आत्मनिर्भर भारत सेंटर फॉर डिजाइन एक इस तरह का दोस्तों जो इस, इस बार एक तंबू जो है वो भी रखा गया ताकि भारत में जो हमने रिसेंटली पिछले कई सदियों से जो चीजें भारत में बनती हैं दोस्तों, हम मतलब भारत में जो लोकल मैन्युफैक्चरर है उसको भी इसके जरिए जो है वो प्रमोट कर रहे हैं। फिर फ्रांस का दोस्तों जो है एक अवार्ड है, सिविलियन अवार्ड, माफ कीजिए फ्रांस नहीं इटली का, और जिसका नाम है ऑर्डर ऑफ मेरिट। और इटली का ये जो अवार्ड है ऑर्डर ऑफ मेरिट रिसेंटली भारतीय दोस्तों बॉलीवुड एक्टर कबीर बेदी जी को दिया गया है। आपसे मैं प्रश्न पूछता हूं, जैसे कि फ्रांस का हाईएस्ट सिविल अवार्ड है भाई ऑर्डर डी, काफी मुश्किल नाम है इस तरह से, वो भी एक भारतीय एक्ट्रेस को दिया गया था। फुकरे वन, फुकरे टू, फुकरे थ्री सभी जो है मूवीज में वो एक्ट्रेस हैं और उनका नाम बताएं जिनको फ्रांस का हाईएस्ट सिविल अवार्ड मिला। और ये दोस्तों इटली का ऑनर है ऑर्डर ऑफ अवार्ड, और कबीर बेदी जी को ये दिया गया है order of the merit of the republic. और जो है अगर हम बात करें जो है ये भारत के जाने माने जो हैं वो बॉलीवुड एक्टर हैं। फिर दोस्तों भजनलाल शर्मा राजस्थान के मुख्यमंत्री बन चुके हैं जी। और राजस्थान में इसके अलावा अगर हम बात करें जो है भाई टोटल विधानसभा की दो सौ सीट्स हैं। फिर अगला जो अवार्ड है वो है दोस्तों जो है वो है व्यास सम्मान। ये लिटरेचर से जुड़ा अवार्ड है जो नाइनटीन नाइंटी वन में बिरला फाउंडेशन द्वारा जो है वो स्थापित किया गया था। और इसका ये जो दोस्तों जो तैंतीसवां जो एडिशन है वो पुष्पा भारती, ये जो पुष्पा भारती हैं भाई hindi की जो है राइटर हैं, और नाइन दो हज़ार सोलह में इनकी किताब आई थी यादें यादें और यादें, उसके लिए जो है ये अवार्ड इन्हें दिया गया है। याद रखें व्यास सम्मान जो है इसमें चार लाख का कैश प्राइज है, हर साल दिया जाता है। फिर दोस्तों महाराष्ट्र के जो संभाजी नगर, जिसे पहले औरंगाबाद बोलते थे, वहां पर ये Ajanta Ellora international film festival हुआ, दोस्तों फेस्टिवल होगा, और ये फेस्टिवल अगले महीने तीन से सात जनवरी होगा। और दोस्तों उसमें जो है जावेद अख्तर जी जो भारत के जाने माने बॉलीवुड लिरिक्स्ट हैं, उनको जो है Padma Pani life time achievement award जो है वो दिया जाएगा। तो to be facilitate Padma Pani life time achievement award, जैसे कि आपको याद होगा हमने बात करी थी लास्ट वीक भी, गोवा में जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ उसमें माइकल डगलस को Satyajit Ray life time achievement award दिया गया, वैसे ही दोस्तों लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है ये इनको दिया जाएगा। फिर और ये जो है दोस्तों छत्रपति संभाजी नगर 3 जनवरी को यहाँ पर ये जो अवार्ड सेरेमनी होगी, जिसमें 2 लाख रुपया जो है कैश, मतलब जो चेक और दोस्तों सिटेशन जो है जावेद अख्तर साहब को दी जाएगी। फिर अमेरिका में दोस्तों भारत जो है ओरिजिन एक ऑर्गेनाइजेशन है और जो उस ऑर्गेनाइजेशन का जो नाम है वो है दिवाली फाउंडेशन। और ये दिवाली फाउंडेशन द्वारा यूनाइटेड नेशन के पूर्व सेक्रेटरी जनरल साउथ कोरिया के और काफी लंबे समय तक सेक्रेटरी जनरल रहे बान की मून को दोस्तों लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से जो है नवाजा गया। और जो इसको इस अवार्ड को ऑस्कर ऑफ डिप्लोमेसी भी जो है वो यूरोप में या वो कह लीजिए अमेरिका में दोस्तों कहा जाता है। और भारतीय मूल के लोगों द्वारा जो स्थापित लोग हैं, जैसे आप यहाँ पर तस्वीर देख रहे हैं ये रुचिरा कंबोज की है, और भी भारत के जो स्थापित लोग हैं अमेरिका में उनके द्वारा ये जो अवार्ड है हर साल दिया जाता है। फिर पोलैंड में इलेक्शन हुआ था तो पोलैंड के नए प्रधानमंत्री के तौर पे डोनाल्ड टस्क जो है दोस्तों प्रधानमंत्री के तौर पे जो है रिसेंटली चुने गए हैं। तो वहां पर जो है 248 में से 201 जो सीट्स हैं डोनाल्ड टस्क के नाम पर आई। फिर दुनिया का पहला दोस्तों फोर्थ जनरेशन ज्यादा डिस्ट्रक्टिव पहले से न्यूक्लियर पावर प्लांट है दोस्तों, ये रिसेंटली चाइना का जो प्रोविंस है जिसका नाम है शैनडोंग प्रोविंस, वहां पर दोस्तों इसको जो है लगाया जा रहा है। और ऐसी उम्मीद है कि भाई जो है इस दिसंबर में ही इसने अपना काम करना शुरू कर दिया। और दोस्तों चौथी जनरेशन का न्यूक्लियर रिएक्टर जो है दुनिया में पहली बार जो है ये लगाया जा रहा है। इसका नाम है शिडावोन न्यूक्लियर पावर प्लांट। नाम याद रखें थोड़ा मुश्किल है, शिडावोन न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट इसका नाम है। और 200 megawatt high temperature gas cooled reactor plant, ये सभी कुछ यहाँ पर जो है भाई डेवलप किए गए हैं नेशनल न्यूक्लियर कॉर्पोरेशन द्वारा। फिर दोस्तों भारतीय जो नेवी है रिसेंटली ही मुंबई में के कोस्ट पर इन्होंने एक बाय एनुअल जो साल में दो बार एक्सरसाइज लगती है, प्रस्थान नाम की नेवी एक नेवल एक्सरसाइज उसे कंडक्ट किया, जिसमें कई तरह के जो ट्रायल्स हैं नेवी द्वारा दोस्तों जो है यहाँ पर किए गए। और ये जो है हर छह महीने बाद की जाती है। और ये जो आर ट्वेल्व ए प्लेटफॉर्म है दोस्तों, ये जो प्लेटफॉर्म है ओ एन जी सी का है, जो कि भारत की एक महारत्ना कंपनी है, oil and natural gas corporation, वहां पर ये हर छह महीने के बाद इसे कंडक्ट है वो किया जाता है। फिर उसके बाद दोस्तों अगला जो प्रश्न है वो है भारत और वियतनाम की जो है एक्सरसाइज। भारत और वियतनाम, वियतनाम की दोस्तों जो कैपिटल है हनोई, हनोई में इसे आयोजित जो है किया जा रहा है। अभी 11 दिन की ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज, जिसका नाम है विनबैक्स। नाम ये आपको सीधे सीधे याद रखने हैं। भारत श्रीलंका में मित्र शक्ति है, भारत यूएसए में वज्र प्रहार है, भारत नेपाल में सूर्य किरण है, वैसे ही भारत और जो है वियतनाम में इस एक्सरसाइज का नाम है दोस्तों विनबैक्स 23, ये याद रखें। फिर उसके बाद जो है आ, भाई दोनों टीमें मिलकर कर रही हैं दोस्तों। दुनिया का अभी तक आज तक का सबसे बड़ा ओपियम अफीम का जो मैन्युफैक्चर था वो अफगानिस्तान हुआ करता था, लेकिन भाई नई जो रिपोर्ट्स हैं United Nation drug and narcotics की, तो उसके मुताबिक अब दुनिया का 2022 का सबसे बड़ा जो प्रोड्यूसर रहा वो दोस्तों म्यांमार रहा, जिसे किसी जमाने में बर्मा कहा करते थे। United Nation Office on Drug and Crime, और ये अपने आप में बड़ी हैरानी की जो है वो बात है। तो अर्लियर अफगानिस्तान दोस्तों इस चीज के लिए इनफेमस था, अब जो है म्यांमार में ये चीजें आने लगी हैं। इसके अलावा दोस्तों अफ्रीकन कंट्री माली, जहां पर एक लंबे समय तक जो है वहां पर टेररिज्म की वजह से जो स्थिति बेकाबू थी, तो United Nation peace keeping forces ने पिछले 10 साल से वहां मोर्चा संभाला हुआ था। अब उन्होंने अपना ऑपरेशन वहां पर खत्म कर दिया है दोस्तों, और वहां पर ऑफिशियली जो है अपना ऑपरेशन एंड करके पीस कीपिंग फोर्सेस है यूनाइटेड नेशन की वापस जो है वो जा रही हैं, और उम्मीद है कि वहां पर आगे भी स्थिति जो है वो सही से बरकरार रहेगी। फिर उसके बाद ये बैडमिंटन प्लेयर हैं अश्विनी पुनप्पा एंड तनीषा क्रास्टो, इन्होंने रिसेंटली ही गुवाहाटी मास्टर 2023 लोकल टूर्नामेंट है, इन दोनों ने है रिसेंटली दोस्तों इसको जीत लिया है। फिर आईसीसी की दोस्तों जो है अगर हम बात करें प्लेयर ऑफ द मंथ, उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी मेल फीमेल में दोनों में देखें तो दोस्तों जो है ये अवार्ड किए हैं, ये ऑस्ट्रेलिया के ट्रैवल हेड, इनको मेल और फीमेल की अगर हम बात करें तो नाहिदा अख्तर दोस्तों जो है नाहिदा अख्तर है, इनको जो है ये अवार्ड है वो दिया गया है। तो ये बांग्लादेश की प्लेयर है नाहिदा अख्तर, और ट्रैवल हेड आपको पता है ऑस्ट्रेलिया के वो हेड हैं। फिर दोस्तों भारतीय सांसद में जो है रिसेंटली हमला हुआ और हमले में छह लोग पकड़े गए हैं, और उन्होंने कहा कि हमने सिर्फ जो मोदी गवर्नमेंट के खिलाफ हम एक मुजाहरा पेश करना चाहते थे उसके उस कारण जो है हमने यहाँ पर ये जो दोस्तों धमाके हैं, धमाके में कोई मरा नहीं, सिर्फ पीले रंग का जो गुलाल है वो उड़ाया गया था दोस्तों, वो हुआ है। और ख़ास बात ये थी कि ये जो है सांसद पर हुआ हमला हुआ था 2001 में, उसके 22 साल जो पूरे हुए हैं उसकी एनिवर्सरी पर जो है 22 साल की एनिवर्सरी पर जो है ये हमला हुआ है और काफ़ी ज़्यादा शर्मनाक रहा। और दोस्तों यहाँ पर तस्वीरें देख रहे हैं, जब पता लगा कि इनके पास कुछ नहीं तो सांसदों ने भी इनको जमकर काफ़ी पीटा। तो दोस्तों जो है फिर उसके बाद कॉप 28 दोस्तों हो रही है दुबई में, और यहाँ पर इंडिया ने ग्लोबल रिवर सिटी अलायंस, ताकि दुनिया भर में दोस्तों जैसे हम भारत में चाहते हैं कि नदियां जुड़ सकें, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम अगर नदियों को जोड़ सकें, तो इसको लेकर भारत में ये जो national mission for clean Ganga है, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर काम करती है, इसके द्वारा इस इनिशिएटिव को दोस्तों लॉन्च किया गया है। देखना होगा कि इस रेजोल्यूशन को पास किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। फिर दोस्तों साथ ही साथ इस कॉप 28 में गेम चेंजिंग इनोवेटर अवार्ड जो है दोस्तों ये डॉक्टर अतुल शाह जी को जो दिया गया है, भारत के ये डॉक्टर हैं डॉक्टर अतुल शाह जी को ये जो अवार्ड है वो दिया गया है, याद रखें बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने दोस्तों जो है लेप्रोसी पेशेंट्स के लिए सेल्फ केयर किट जो है वो डिजाइन की थी अपने टाइम पीरियड में। तो एनर्जी कंजर्वेशन डे हर साल 14 दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता है, ऑलरेडी बता चुका हूं दोस्तों। दुनिया का डीपेस्ट लार्जेस्ट अंडरग्राउंड एक लैब है जो है इसको जो है भाई चाइना में इसका काम है वो शुरू हो चुका है, और 2400 मीटर डीप और फिजिक्स की लेबोरेटरी है।
जो यहाँ पर है दोस्तों लॉन्च की गई। फिर दुनिया का दोस्तों फर्स्ट चाइना का लैंडस्केप मीथेन रॉकेट जो है रिसेंटली दोस्तों ऑर्बिट में छोड़ा गया और ये दोस्तों जो रॉकेट है जो है चाइना और इजिप्ट में मिलकर जो है लॉन्च किया है, जिसका नाम है मिसर सैट टू जो है, जिसको नाम जो है वो रखा गया है। फिर दोस्तों दुनिया में सबसे अच्छी क्वालिटी ऑफ लिविंग, अच्छा जो है यहाँ पे रहन सहन हो, लोगों की जिंदगी हो, इसको लेकर एक इंडेक्स आया है क्वालिटी ऑफ लिविंग, और इसमें दुनिया का नंबर वन जो कंट्री है ऑस्ट्रिया का वियना है। और दोस्तों भारत के में देखें तो जो है वो हैदराबाद को नंबर वन रखा गया है। ओवरऑल दुनिया में बात करें हैदराबाद का रैंक 153 है। इंडिया में सबसे बेहतर शहर जो है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग जो हैदराबाद है, फिर पुणे है, फिर बेंगलोर है, एक एक नंबर का फर्क है। और जो है दोस्तों दुनिया में वियना है, याद रखें quality of living index Mercer organisation द्वारा ये दोस्त किया गया। इसके अलावा ये दोस्तों तमिल कवि थे थिरुवल्लुवर, इनका एक स्टैचू जो है रिसेंटली फ्रांस में जो है दोस्तों लॉन्च हुआ है। फिर सुवास नाम का, भाई सुवास मैं बता दूं फुल फॉर्म दोस्तों, सुवास का जो फुल फॉर्म याद रखें यहाँ पर इसको जो है थोड़ा, हाँ जी, सुवास का जो फुल फॉर्म है भाई, हाँ जी, तो दोस्तों सुवास नाम का जो एआई टूल है सुप्रीम कोर्ट ने लॉन्च किया है, जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट की जो भी वर्डिक्ट होंगे उनको 11 रीजनल लैंग्वेजेस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। और सुवास का फुल फॉर्म है supreme court legal translation software, और 11 लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करने की अथॉरिटी या पावर या कैपेबिलिटी ये सुवास नाम का रखता है। फिर दोस्तों वर्ल्ड ट्रेड टेनिस एसोसिएशन द्वारा इगा स्वेटिक पोलैंड की प्लेयर है, दूसरी बार इन्हें प्लेयर ऑफ द ईयर जो है वो अनाउंस किया गया और पहली बार है कि किसी वुमेन को ये अवार्ड है दोस्तों दिया गया है। फिर उसके बाद जो है भारत के पूर्व टेनिस प्लेयर लिएंडर पेस और विजय अमृतराज, इनको वर्ल्ड टेनिस एसोसिएशन ने हॉल ऑफ फेम, ये अंतर्राष्ट्रीय दोस्तों स्पोर्ट्स में एक सम्मान है, बड़े ही रिस्पेक्टेबल प्लेयर्स को दिया जाता है, हॉल ऑफ फेम से सम्मानित किया है। फिर आईआईटी मद्रास ने दोस्तों जो है एक अमृत नाम की टेक्नोलॉजी डेवलप की है। अगर पानी में दोस्तों मेटल आयंस हैं, आर्सेनिक है, जिनकी वजह से कैंसर कॉज होता है, तो उनको ये रिमूव कर देगी अमृत, जिसका फुल फॉर्म ही है arsenic and metal removal by Indian technology. और दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में इस हफ्ते एक फेस्टिवल आयोजित किया गया जिसका नाम है शार अमरताला तोरग्या। मैं रिपीट करता हूं, शार अमरताला तोरग्या जो है इसका नाम है। तो दोस्तों फिर जो है भारत के ऑलराउंडर काशवी गौतम, ये वुमेन प्लेयर है फुटबॉल दोस्तों हमारी वुमेन वुमेन की, और जब डब्ल्यूपीएल वुमेन प्रीमियर लीग की ऑक्शन हुई तो उसमें सबसे महंगी जो प्लेयर हैं दोस्तों इन्हें जो आंका गया है काशवी गौतम जो है इनका नाम है। इस बार भी 2024 में इसका दूसरा एडिशन होगा जिसमें पांच team Gujarat Titans, Mumbai Indians, Royal Challengers Bangalore, Delhi Capitals, UP Warriors सारी ही जो इसमें हिस्सा लेने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों रशिया ने रिसेंटली दो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स लॉन्च की हैं, इनोग्रेट की हैं, एक का नाम है क्रेस्नोयार्स्क और दूसरी का नाम है एम्परर अलेक्जेंडर थ्री। और फिर दोस्तों जो है भी अर्जुन अवार्ड के लिए मोहम्मद शमी को रिकमेंड किया गया है। अभी अवार्ड मिला नहीं, सिर्फ रिकमेंडेड है, तो इसलिए इतनी इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो जो न्यूज़ है वो नहीं है जी। फिर इसके बाद दोस्तों जो है हमारी सारा जो सेशन है ये समाप्त होता है। उम्मीद करूंगा सारा सेशन आपको अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगे तो इसे शेयर और लाइक के साथ साथ जरूर कर दें। धन्यवाद।